आपने ये खबर तो सुनी ही होगी। भारत के जमीन के रिकॉर्ड्स अब डिजिटल हो रहे हैं। चलिए, देखते हैं कि भू आधार आपके और आपकी प्रॉपर्टी के लिए क्या मायने रखता है। भारत सरकार ने भू आधार शुरू किया है। ठीक आपके आधार कार्ड की तरह जमीन का 14 डिजिट का यूनिक आइडेंटिफिकेशन नमबर। इस पहल का मकसद है जमीन के विवादों को कम करना और गावों और शहरों दोनों जगहों पर पारदर्शिता बढ़ाना। ये कैसे काम करेगा। हर जमीन के टुकडे को GPS टेकनोलोजी से जियोटैक किया जाएगा, उसकी बाउन्रीज का सर्वे किया जाएगा और उसे ये यूनिक नमबर दिया जाएगा। जमीन के मालिक का नाम, एरिया और यूसेज जैसी डिटेल्स एक डिजिटल रिकॉर्ड में रखी जाएगा। शेहरों में जमीन के रिकॉर्ड्स को GIS मैपिंग से डिजिटलाइज किया जाएगा, जिसे प्रॉपर्टी टैक्स का अड्मिनिस्ट्रेशन और गवर्नेंस बहतर देगा। आपको इसकी परवाह क्यों करनी चाहिए। भू आधार जमीन के मालिकाना हक को साफ करता है, भूखा दुड़ी कम करता है और अग्रिकल्चरल लोन और सर्विसस का आसान पहुच देता है। साथ ही ये आपकी जमीन का पूरा इतिहास और मालिकाना हक की डीटेल्स भी देता है। अगले तीन साल में जमीन के मैनेजमेंट में कृमती की उम्मीद कीजिए। राज्यों को इन बदलावों को लागु करने के लिए financial support भी लोगी। भू आधार भारत में जमीन के मालिकाना हक को मैनेज करने और समझने के तरीके को कैसे बदलता है। इसके अपडेट्स के लिए बने रही है